नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं और मैं आपके साथ रंजन सिंह। bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार Buxar के लिए रवाना हो गए। समाधान यात्रा पर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार हैं, लगातार जो है bihar के अलग अलग जिले में दौरे कर रहे हैं। आज Buxar है, Buxar में कई जगहों पर शिलान्यास करना है तो कई जगहों पर जो है वो औचक निरीक्षण के साथ साथ मीटिंग और जीविका दीदियों के साथ जो है वो बैठक भी मुख्यमंत्री नीतीश कुमार करने वाले हैं। दरअसल जिस तरीके से लगातार जो बयानबाजी चल रहा है bihar में महागठबंधन के ऊपर, तो अब उसको लेकर भी मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का बयान कल सामने आया था। नीतीश कुमार ने कहा कि जिस तरीके से रामचरितमानस को लेकर जो सवाल खड़े हो रहे हैं तो उसको लेकर उप मुख्यमंत्री ने बयान दे दिया है और किसी भी धर्म को किस कोई भी उसको ठेस नहीं पहुंचा सकता है। जिनको मन है वो पूजा करे, जिनको मन है वो नमाज पढ़े। अलग अलग धर्मों के लोग bihar में रहते हैं और किसी पर कोई टिप्पणी नहीं कर सकता है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कल इस बात को कहा था। अब जिस तरीके से सुधाकर सिंह नीतीश कुमार के खिलाफ मोर्चा खोले हुए हैं, तो अब आरजेडी ने दिल्ली से एक लेटर जारी कर दिया है और ये पूछा गया है सुधाकर सिंह से कि जब आपने नियम का उल्लंघन किया है, ये नियम बना दिया गया था कि महागठबंधन के ऊपर तेजस्वी यादव या लालू यादव बोलेंगे, तो आपने लगातार मर्यादा का उल्लंघन किया है और इसको लेकर उनसे सवाल पूछा गया है कि क्यों ना आपके ऊपर कार्रवाई की जाए। यह बात जो है लेटर के द्वारा निकाला गया और अब जो है मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जो है वो Buxar के लिए रवाना हुए हैं। तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं एक अन्य मार्ग की, जहां पर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जो है वो सीधे तौर पर Buxar के लिए रवाना हुए हैं और वहां पर कई मीटिंग, कई जगहों पर मीटिंग करना है, औचक निरीक्षण करना है, साथ ही साथ शिलान्यास के साथ साथ जीविका दीदियों के साथ जो लगातार नीतीश कुमार मीटिंग कर रहे हैं और अब जो है आज फिर से Buxar के लिए रवाना हो रहे हैं। 22 तारीख के बाद मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का कार्यक्रम सीधे 28 तारीख को लगेगा, क्योंकि लगातार जो समाधान यात्रा की जो रोड मैप तैयार किए गए हैं राजगीर में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और साथ ही साथ जो मुंगेर की बात करें तो वहाँ भी उस जो है नीतीश कुमार जाएंगे। कई जिलों में जाकर वो औचक निरीक्षण कर चुके हैं, लेकिन अब देखिए आज Buxar के लिए नीतीश कुमार रवाना हुए हैं।